भारत के ग्यारमे राश्टपती डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम को लोग उनके नाम से कम उनकी काम से ज़्यादा जानते थे देश को आधुरिक सुदेशी मिसाइलें बनाने में सक्षम मिसाइल मैन के नाम से जाने वाले डॉक्टर कलाम को पूरा देश 15 अक्टूबर को उनके जन्द दिन पर याद कर रहा है डॉक्टर कलाम एक प्रेरक व्यक्ते थे लेकिन उनका पूरा जीवन ही लोगों के लिए एक बड़ी प्रेरना रहा है उन्होंने बच्पन में अपने परिवार की मदद के लिए अखवार बेशने का काम किया और वहां से मिसाइल मैन बनने तक का सफर तैय किया अब्दुल कलाम जी का जन्म तमिन नाटू में रामेश श्वरम के तमिल मुस्लिम परिवार में 15 अक्टूबर 1931 को हुआ था इनके पिता का नाम जैनलाबदिन था जो पेशे से नावों को किराय पर देने और बेचने का काम करते थे कलाम जी के पिता अनपड थे पर उनकी विचार आम सोच से कहीं उपर थे वो उच्च विचारों के धनी व्यक्ती थे और अपने सभी बच्चों को उच्च शिक्षा देना चाहते थे इनकी माता का नाम असीमा था जो एक घरेलू महिला थी डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम जी की प्रारंबिक शिक्षा रामानात पुरम तमिल नाडू से हुई थी इस स्कूल की दिनों में वो अपने एक सिक्षक से बहुत ज्यादा प्रभावित थे जिनका नाम आया दुरे सॉलोमन था उनके सिक्षक का माना ये था कि खुआश, उम्मीद और यकीन को हमेशा अपने जीवन में रखना चाहिए इन मूल मंत्रों पर काबू करना बहुत जरूरी है इन तीन मूल मंत्रों के कारण आप अपने मंजिल को बिना किसी परेशानी के पा सकते हैं इन मूल मंत्रों को अब्दुल कलाम जी ने अपने आखरी समय तक अपने जीवन में कायम रखा अपनी प्रारामिक शिक्षा पूरी करने के बाद डॉक्टर एपी जे अब्दुल कलाम ने तिरिचुला पल्ली के सेंट जोजिफ कॉलिज से 1954 में भौत एक विज्ञान में B.S.C की डिग्री प्राप्त की इसके बाद 1955 में वो मद्रास चले गए कलाम जी को लड़ा को पाइलिट बनना था जिसके लिए उन्होंने इंस्टिट अप टेक्निलोजी इन एरो स्पेस इंजिनिरिंग में शिक्षा ग्रहन की परंतु परिक्षा में उन्हें नौवा इस्थान मिला जबकि IAF ने आठ परिणाम घोशित किये जिसके कारण वो सफल नहीं हो पाए इसना तक की पढ़ाई पूरी करने के बाद डॉक्टर A.P.J. अब्दुलकलाम एक प्रजेक्ट पर काम करने लगे थे और प्रजेक्ट इन्चार्ज ने रॉकेट के मॉडल मात्र तीन दिल में पूरा करने का समय दिया था और साथ में ये भी कहा था कि अगर ये मॉडल ना बन पाया तो उनकी स्कॉलर्शिप रद्ध हो जाईगी फिर क्या था अब्दुलकलाम जी ने ना राद देखी ना दिन ना भूग देखी नहीं प्यास मात्र 24 गंटे में अपने लक्ष को पूरा किया और रॉकेट का मॉडल तयार कर दिया प्रजेक्ट इन चार्ज को विश्वास नहीं हुआ कि ये मॉडल इतनी जल्दी कैसे पूरा हो गया उस मॉडल को देखकर प्रजेक्ट इन चार्ज भी आश्चर्श चकित रह गये इस प्रकार डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम ने अपने जीवन में कई चनोतियों का डेट कर सामना किया इसना तक की पढ़ाई पूरी करने के बाद कलाम रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन में एक वैग्यानिक के रूप में शामिल हुए इन्होंने प्रसिद वैग्यानिक विक्रम सारा भाई के साथ भी काम किया 1999 में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम इसरो आ गए और वहाँ पर इन्होंने परियूजना निर्देशक के पट पर काम किया इसी पत पर काम करते समय भारत का प्रतम उपग्रह रोहनी प्रतिवी की कक्षा में वर्ष 1980 में इस्थापित किया गया इस रों में शामिल होना डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के लिए बहुत ही सौभागे की बात थी क्योंकि उनको ऐसा लगा कि जिस उद्देश के लिए वो जी रहे है उनका वो उद्देश पूरा होने लगा है वर्ष 1963-64 में अब्दुल कलाम ने अमेर की संग्ठन नासा में भी दोरा किया भारत के प्रसिद परमानु वैज्ञानिक राजा रमन्ना ने पहला परमानु परिक्षन किया जिसमें कलाम जी को परिक्षन करने के लिए बुलाये किया 1970-80 के दशक में डॉक्टर अब्दुल कलाम अपने कारियों की सफलता के कारण देश के प्रसिद वैज्ञानिक बन गए और ख्याती बढ़ने के कारण उस समय की प्रधान मंत्री श्रीमती इंद्रा गांधी ने अपने केविनेट की मनजूरी के बिना ही कुछ गुप्त कारियों के लिए अनमती दी थी अब्दुल कलाम कुल पांच भाई बहन थे जिसमें तीन बड़े बहाई और एक बड़ी बहन थी जब अब्दुल कलाम का जन्म हुआ तब इनका परिवार गरीबी से जूज रहा था परिवार की मदद करने के लिए डॉक्टर एपी जए अब्दुल कलाम ने छोटी सी उम्र में ही अखवार बेशने का काम शूरू कर दिया था इसकूल के दिनों में वो पड़ाही में सामाने थे परंतु नई चीजों को सीखने के लिए हमेशा ततपर रहते थे और घंटों पड़ाई किया करते हैं गड़त विशय इनका मुख्य और रूची वाला विशय था अपने कारियों की सफलता और अपनी उपलब्धियों के कारण राश्टिय जन्त तांत्रिक गड़वंदन की सरकार ने डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम को दो हजार दो को राश्टपती पत के लिए उमीदबार बनाया अब्दुलकलाम जी ने अपने प्रत्दुन्दी लक्षमी सहकल को भारी मतों से हरा कर 25 जुलाई 2002 को भारत के ग्यार में राश्टपती के रूप में शपत ली डॉक्टर एपीजे अब्दुलकलाम एक ऐसे राश्टपती है जिनको राश्टपती बनने से पहले भारत रत्न का परुसकार मिल चुका है अब्दुल कलाम से पहले दो और राश्टपती डॉक्टर जाकिर हुसेन और डॉक्टर राधा कृष्णन को ये भारत रत्न का परुसकार भी मिल चुका है राश्टपती के दायत्यु से मुक्ध होने के बाद डॉक्टर कलाम कई सेक्षनिक संस्थानों में मानत फैलो वा एक विजिटर प्रोफिसर बन गए थे कलाम हमेशा से ही देश के युवाओं के लिए प्रेणा सुरोत रहे है डॉक्टर कलाम हमेशा से युवाओं के भविश को बेतर बनाने के लिए कई तरह के प्रयास करते रहे है अब्दुल कलाम का उद्देश ये था कि वो भारत से ब्रेश्टचार को हटा दे देश की युबाओं ने उनकी लोक प्रियता को देखकर डॉक्टर अब्दुल कलाम को दो बार MTV Youth Icon of the Year अवार्ड से नवाजा था कलाम का सपना फाइटर पाइलिट बनने का था इसके लिए उन्होंने जी जान लगाकर भारती वाईव से ना में भरती की परिक्षा थी और नौवे स्थान पर भी आए लेकिन उस परिक्षा में केवल आट उम्मीदवारों का ही चैन होना था देश के लिए इससे भी बड़ी सेवा करने के बाद वे हमेशा इस घटना को याद करते हुए कहा करते थे अगर आप फेल होते हैं तो निराश नहीं हो क्योंकि फेल का मतलब होता है फर्स्ट अटेम्ट इन लर्ने डॉक्टर कलाम शायद भारत के एकलोते राश्टपती हैं जिनने उनके वैग्यानिक कारियों से ज़्यादा जाना जाता है लेकिन इन सफलताओं तक पहुँचने से पहले उन्होंने बहुत संगर्श किया था अब्दुल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को तमिल नाडू के रामे शुरम में एक मुस्लिम परिवार में हुआ था उनके पिता नाओ से हिंदुओं की तीर्थ यात्रा कराते थे बच्च्पन में कलाम का परिवार संपन्न नहीं था इसलिए परिवार के लिए उन्होंने अखवार बेचने का काम शुरू किया परिवार की आर्थिक तंगी भी कलाम के पढ़ने के जजबे को रोक नहीं सकी और सत अंक लाने के बाद भी कलाम की गड़ित और बहुत की में बहुत रुची रही वे गड़ित को बहुत ज़्यादा समय दिया करते थे रामानात पुरम में इसकूली पढ़ाई पूरी कर उन्होंने त्रिशला पल्ली के सेंट स्टिफन कॉलिज में दाखला लिया जहां उन्होंने उन्नी सो चववन में बहुत की में सनातक की डिग्री हासिल की 27 जुलाई 2015 को डॉक्टर कलाम 84 साल की उम्र में भारतिय प्रवंधन संस्थान शिलोंग में रहने योग ग्रह पर अपना विचार व्यक्त कर रहे थे जब उन्हें कार्डियक अटेक हुआ और वो वहीं बेहुश हो गए लगभग शाम को साड़े च्छे वजे होने बेधानी अस्पताल में आई सिउ में ले जाये गया जहां दो घंटे के बाद उनकी मृत्ति हो गई 30 जुलाई 2015 को उनके पैत्रिक गाउं रामेश्वरम के पास उनका अंतिम संस्कार हुआ उनके अंतिम अनुस्ठान के समय तीन लाग पचास हजार लोग शामिल थे जिसमें भारत के प्रिधान मंतरी श्री नरेंद मोदी, तमिलनाडू के राज़िपाल, करनाटक, केरल और आंधर प्रदेश के मुक्र मंतरी आदी लोग शामिल थे अगर व्यक्तिकत जीवन के वारे में कहा जाए, तो डॉक्टर कलाम पूरी तरह अनुशासन का पालन करने वाले थे कलाम जी, श्रीमत भागवत गीता और कुरान दोनों का अध्यान करते थे भारत को विकास शील देश से विकसित देश बनाने का उनका बहुत बड़ा सपना था बच्चों और युवाओं के कलाम जी, हमेशा से ही पेड़ना सूत रहेंगे